दोस्तों 15 मार्च 2022 को दुनिया भर के कई देशों ने मुस्लिमों पर हो रहे अत्याचारों को लेकर, अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचारों को लेकर इस्लामोफोबिक डे मनाने का फैसला किया था। और ठीक एक साल बाद 15 मार्च 2023 को इस डे को मनाया भी गया। लेकिन जिस तरीके से भारत में और देश के, दुनिया के तमाम अलग-अलग हिस्सों में अल्पसंख्यकों पर, मुस्लिमों पर हमले हो रहे हैं, अत्याचार हो रहे हैं, धर्म के आधार पर भेदभाव हो रहा है, उसको लेकर संयुक्त राष्ट्र के सचिव का जो बयान आया है उसे सुनकर शायद भारत सरकार सोचने पर मजबूर हो सकता है। ये वही UN के सचिव है दोस्तों जो कई बार मोदी जी को एक साथ मंचों पर जो है उन दोनों की साझेदारी हुई है, एक मंच उन्होंने साझा किया है। और तो और ये वही सचिव है जो मोदी जी को भरे मंच पर सम्मानित करते हुए नजर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, साल 2018 की अगर मैं बात करूं, अगर आप ये तस्वीर देख रहे होंगे तो साल 2018 में संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पर्यावरण सुरक्षा के लिए किए गए प्रयासों की काफी सराहना की थी, काफी उन्हें सम्मानित किया था। आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं, डीडी न्यूज की तरफ से भी इस तस्वीर को शेयर किया गया है और कहा गया कि देखिए कैसे UN के सचिव जो हैं वो प्रधानमंत्री मोदी को पर्यावरण को लेकर प्रोत्साहित कर रहे हैं। आज वही दुनिया भर में हो रहे मुसलमानों के प्रति हिंसा को लेकर खुलकर बात करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल दोस्तों, पिछले साल संयुक्त राष्ट्र ने 15 मार्च को इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में नामित किया था, जिसका अर्थ है कि हर साल 15 मार्च को इस्लामोफोबिया के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इस दिवस को मनाने का निर्णय संयुक्त राष्ट्र में ओआईसी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव के अनुमोदन के बाद लिया गया था। प्रस्ताव में कहा गया था कि कुरान की बेअदबी, आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपवित्र रेखा चरित्र और इस्लाम के बारे में अपमानजनक शब्दों ने मुस्लिम दुनिया की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है। प्रस्ताव में साफ तौर पर कहा गया था कि न केवल मुसलमानों की भावनाओं को ठेस पहुंचाई जा रही है, बल्कि इस्लामोफोबिया के जरिए भेदभाव भी किया जा रहा है, जिसके खिलाफ संयुक्त राष्ट्र को कार्रवाई करने की जरूरत है। तो ये मांग ओआईसीसी की तरफ से की गई थी कि कैसे जो है इस्लाम के खिलाफ दुष्प्रचार किया जा रहा है, भेदभाव किया जा रहा है, इस पर संयुक्त राष्ट्र को जो है कोई कड़े फैसले लेने चाहिए। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने ट्विटर पर ट्वीट करते हुए इस पूरे मामले को लेकर लिखा है कि इस्लामोफोबिया के खिलाफ पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मुस्लिम विरोधी नफरत के जहर को खत्म करने के लिए कार्रवाई का ये आह्वान करता है।
एंटोनियो गुटरेस ने आगे अपने ट्विटर में ट्वीट करते हुए लिखा कि हम सभी को मुसलमानों के खिलाफ भेदभाव और इस्लामोफोबिया के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। जो भी इस तरीके की हरकत करता है उसके खिलाफ आपको खड़ा होना चाहिए, आवाज बुलंद करना चाहिए ताकि इस तरीके की हरकत ना हो सके। जिस तरीके से इस्लाम को और मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है, अगर आप और हम कड़ाई से आवाज उठाएंगे तो ऐसी चीजों का बोलबाल जो है वो खत्म हो जाएगा। आज और हर दिन हमें अपनी सामान्य मानवता की पुष्टि के विभाजन की ताकतों का विरोध करना चाहिए जो इस तरीके की हरकतों में शामिल होते हैं, सम्मिलित होते हैं और लोगों को भड़काने की कोशिश करते हैं, मारने पीटने का काम करते हैं, हिंसा के लिए उकसाते हैं। तो ऐसे लोगों को जवाब देने के लिए जो है आप लोगों को खड़ा होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि कैसे जो है UN के सचिव ने इस इस्लामोफोबी डे पर अपनी बातें रखी और दुनिया भर के लोगों को प्रोत्साहित किया कि अगर आप किसी के खिलाफ अन्याय होता हुआ देखें तो उस अन्याय के खिलाफ आवाज उठाएं, सख्ती से आवाज उठाएं, बुलंदी के साथ आवाज उठाएं ताकि इस तरीके की हरकत जो है वो कोई ना कर सके। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।